कोई भी इंसान जब कोई बिजनेस या कारोबार करता है तो उसको बिजनेस के अंदर काफी ज्यादा असफलता देखने को मिलता है। शुरू के समय में तो और भी ज्यादा असफलता देखने को मिलता है, जिसके कारण कोई भी अंदर से टूट जाता है। लेकिन बिजनेस में सफल होने के लिए मोटिवेशन की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। बिजनेस मोटिवेशन स्टोरी से हम इतना मोटिवेट हो जाते हैं कि हम अपने बिजनेस में असफलता को नजरअंदाज करके पूरी मेहनत करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। गांव में दो लड़के रहा करते थे। उन दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। उन दोनों की दोस्ती के बाद पूरे गांव में हुआ करती थी। एक लड़के का नाम सूरज था तो दूसरे का नाम दीपक था। सूरज पढ़ने में दीपक से तेज था। उसकी स्कूल में बहुत ज्यादा इज्जत थी। वही दीपक को स्कूल में कोई भी पसंद नहीं करता था। समय बीतता है। सूरज पढ़ाई में तेज होता है, जिसके कारण उसका सिलेक्शन एक बाद कॉलेज में हो जाता है। वह अपने गांव को छोड़कर शहर चला जाता है। अब दीपका अकेला हो जाता है। उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि वह क्या करे। एक दिन वह अपने गांव के एक अमीर व्यक्ति से मिलता है। वह व्यक्ति गांव के सबसे अमीर व्यक्ति थे, पर वह अमीर होने के कारण किसी को पसंद नहीं करते थे। वह सभी को नीचा दिखाते थे। दीपक को भी उन्होंने काफी नीचा साबित किया। दीपक को ये बहुत ज्यादा बुरा लगा। उसने अमीर व्यक्ति को एक वादा दिया। दीपक ने कहा, आने वाले फाइव साल में मैं पूरे जिले का सबसे अमीर व्यक्ति बनकर दिखा दूंगा। ये सुनकर वह अमीर व्यक्ति ने दीपक का और ज्यादा मजाक बनाया। वह अपने घर जाता है और इसके बारे में सोचने लगता है कि वह अमीर कैसे बन सकता है। कुछ समय के बाद उसे पता चला है कि बिजनेस करके अमीर बना जा सकता है। वह एक बिजनेस को शुरू करता है, लेकिन उस बिजनेस में वह सफल नहीं हो पाता है। उसके लगाए सारे पैसे डूब जाते हैं। इसको देखकर गांव के लोग कहते हैं कि तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। तुमने आज अगर अच्छे से पढ़ाई किया होता तो आज तुम्हारे पास एक अच्छी नौकरी होती है। दीपक किसी दूसरे की कोई बात नहीं सुनता है। बस वह अपने काम को करता रहता है। वह करीब 15 नए नए बिजनेस को करता है, लेकिन हर एक बिजनेस में वह असफल ही होता है। इस तरह से करीब टू साल गुजर जाते हैं। उसका कोई भी बिजनेस नहीं चला होता है, लेकिन जितना उसने सीखता होता है वह इतना कभी इतने कम समय में नहीं सीख पाता। वह अब एक नए बिजनेस की शुरुआत करता है। ये बिजनेस था जूता चप्पल बनाने का था। जब दीपका के गांव वालों को इस बिजनेस के बारे में पता चला तो उन्होंने दीपक का बहुत ज्यादा मजाक बनाया, पर दीपक ने किसी की एक न सुनी। समय बीतता रहा। दीपक ने जो कुछ भी अपने पुराने बिजनेस को सीखा था उसको इसमें इस्तेमाल किया, साथ ही नई जानकारी को भी शामिल किया। अब फाइव साल पूरे हो चुके थे। उस घमंडी अमीर व्यक्ति को एक दूसरे व्यक्ति से किसी बिजनेस के सिलसिले में मिलाना था। जो व्यक्ति इस घमंडी व्यक्ति से अमीर था वह खुद ही घमंडी व्यक्ति के घर आता है।
हम आपको बता दें कि उसका घर दीपका के गांव में था। अब तक सूरज भी अपनी पढ़ाई करके गांव आ चुका था। अभी तक उसे कोई अच्छी नौकरी नहीं मिली थी। वह अभी नौकरी की तलाश कर रहा था। एक दिन करीब 25 गाड़ी एक के पीछे एक सूरज के गांव आ रही थी। उस घमंडी के दरवाजे पर गाड़ियां रुकी। वह घमंडी व्यक्ति और ज्यादा घमंड कर रहा था कि उसके जिले का सबसे अमीर व्यक्ति उसके घर आया है। लेकिन वह देखता है कि उस गाड़ी से दीपक उतरता है जो कि अब एक बहुत ही अमीर व्यक्ति बन चुका था। ये देखकर उस घमंडी व्यक्ति को वह बातें याद आ जाती है जो उसने दीपक को कही थी। अपनी कही बातों से वह बहुत शर्मिंदा था। यहाँ पर दीपक उस अमीर व्यक्ति से उसका बिजनेस खरीदने आया था जो बिजनेस अब डूब रही थी। दीपक सूरज से भी मिलता है। दीपक सूरज को अपने साथ काम करने को कहता है, जिस पर सूरज तैयार हो जाता है। दीपक सुरजा को उस अमीर व्यक्ति का बिजनेस दे देता है। इसके बाद दीपक कभी पीछे मुड़कर नहीं देखता है। वह बस सफलता की सीढ़ी चढ़ता जाता है। ये कहानी यहीं खत्म होती है और इस कहानी से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम चाहे जितनी बार असफल हो पर हमें कभी हार नहीं मानना चाहिए। साथ ही हमें किसी दूसरे की बुरी बात को भी नहीं सुनना चाहिए, जैसा दीपक ने इस कहानी में किया। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanhi को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ जरूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.